दोस्तों नमस्कार, मैं जगन्नाथ गौतम, Desh Rojana यूट्यूब मंच पर आपका स्वागत है। दोस्तों, सभी पार्टियों के नामांकन पत्र दाखिल हो गए, यानी हर पार्टी ने अपने अपने उम्मीदवारों के नामांकन पत्र दाखिल करा दिए और जो संघर्ष चल रहा था कि किसको टिकट मिलेगी किसको नहीं मिलेगी, इसीलिए भाजपा और congress में भी अंतर्द्वंद्व था। उम्मीदवार टिकट चाहने वाले ज़्यादा थे और सीट तो एक ही होती है। congress में ये मारामारी ज़्यादा थी, ढाई हज़ार से ज़्यादा नब्बे सीटों के लिए लोगों ने चुनाव लड़ने के लिए आवेदन दिए थे। मारामारी तो थोड़ी बहुत भाजपा में भी दिखाई दी टिकटों के लिए, लेकिन जितनी मारामारी congress में थी उतनी और किसी पार्टी में नहीं रही। और आपने देखा कि congress नामांकन की आखिरी तारीख तक भी अपने उम्मीदवारों की घोषणा नहीं कर पाई थी, यानी 11 तारीख की रात तक भी उसके पूरे उम्मीदवारों की घोषणा नहीं हुई और 12 तारीख जब आखिरी तारीख थी तो ज़्यादातर उम्मीदवारों को तब पता चला कि भी उनके टिकट पक्के हो गए हैं। यानी 90 में से 41 तो पहले कर चुकी थी congress, बाकी उम्मीदवारों के नामों की घोषणा 11 तारीख की रात को ही हो पाई, और वो इसलिए कि ज़्यादा घमासान ना हो पाए लोगों के पास, या जो टिकट चाहते हैं जिनको टिकट नहीं मिला है उनके पास ज़्यादा वक्त विद्रोह करने के लिए ना बचे, नामांकन दाखिल करने के लिए ना बचे। congress ने ये ही नीति अपनाई जिसका शायद उसे फायदा भी मिला। एक तो ये बात रही। दूसरे, जो आज हमारा चर्चा का जो मुख्य मुद्दा है वो ये है कि लोकसभा चुनाव में तो आप और congress का गठबंधन हो गया, लेकिन विधानसभा चुनाव में haryana की लीडरशिप आपसे गठबंधन के हक में नहीं थी, लेकिन जैसा कि सब जानते हैं, राहुल गांधी ने इशारा किया था कि यदि कम संभावनाएं खोजें कि कोई स्थिति ऐसी बनती है कि इंडिया गठबंधन इकट्ठा चुनाव लड़ सके और आपको साथ लेकर congress haryana में चुनाव लड़ सके, तो उस आधार पर भी प्रयास किए जाने चाहिए। लेकिन दोस्तों, ये प्रयास सफल नहीं हो पाए और टिकटों में देरी जो congress की हुई उसमें आपके साथ चुनावी गठबंधन की कश्मकश भी थी। बहरहाल दोनों अपने अपने रास्ते पर चले गए हैं। आप अलग से चुनाव लड़ रही है और congress पूरी नब्बे सीटों पर लड़ रही है। यदि हम लोकसभा चुनावों की बात करें तो ये आप और congress मिलकर लड़े थे। आपको एक सीट दी गई थी दस में से और उस पर सुशील गुप्ता जी खड़े हुए थे। सब जानते हैं कि वो किस सीट से खड़े हुए थे। दोस्तों, सुशील गुप्ता को अपनी सीट पर congress के सहयोग के चलते तीन दशमलव चौरानवे प्रतिशत वोट मिले थे और वो दूसरे नंबर पर रहे थे। उन्हें पांच लाख तेरह हजार वोट मिले थे। और इसमें दो राय नहीं है कि यदि सुशील गुप्ता अकेले चुनाव लड़ते congress के साथ या congress के वोट उन्हें नहीं मिलते तो सुशील गुप्ता को पांच लाख तेरह हजार वोट कुरुक्षेत्र में कतई नहीं मिलते। यानी पांच लाख तेरह हजार जो वोट मिले सुशील गुप्ता को, उसमें बहुत बड़ा हिस्सा congress का था। और इसी वजह से एक सीट पर ही लड़ने से आपका वोट प्रतिशत haryana में तीन दशमलव चौरानवे प्रतिशत पहुंच गया। यानी आप ये कह सकते हैं कि एक सीट पर लड़ने के बावजूद भी आपको haryana में यदि उन्हें फैलाए तो चार, लगभग चार प्रतिशत वोट आपको मिले। जानकारों की माने तो ये सारा कमाल congress के वोटों का माना जा रहा है। चूंकि हम जो बातचीत करने जा रहे हैं कि आपसे समझौता टूटने के बाद congress के लिए haryana में ये फायदे का सौदा रहेगा या घाटे का, हम उस पर ही चर्चा कर रहे हैं। तो यदि हम वोट प्रतिशत की बात करें या पिछले चुनावों का रिकॉर्ड आपका देखें तो कोई प्रभावशाली रिकॉर्ड आप पार्टी का नहीं रहा, ना उनका कोई एक भी उम्मीदवार 2000 के 2019 के चुनावों में भी एक भी उम्मीदवार नहीं जीता। और जहां तक मुझे मालूम है, यदि मैं गलती नहीं कर रहा हूं, तो शायद कोई उम्मीदवार अपनी जमानत भी जब्त होने से नहीं बचा पाया। लेकिन दोस्तों, हम इसमें आगे बता देते हैं कि 2019 के जो विधानसभा चुनाव हुए थे, आप पार्टी को मात्र 0.48% वोट मिले थे, यानी आधा प्रतिशत से भी कम। और 2019 के चुनावों में यदि लोकसभा चुनाव की बात करें, वो तीन, तीन सीटों पर लड़े थे और उन्हें वोट मिले थे 0.36%, यानी उनका वोट प्रतिशत बहुत ज़्यादा मायने नहीं रखता। यानी कोई भी कमाल आज तक आप पार्टी दिल्ली या पंजाब की तरह haryana में करने में नाकामयाब रही है, जबकि मूलतः अरविंद केजरीवाल haryana के ही निवासी है, हिसार जिले के। अब सवाल पैदा होता है ये कि अब जो सपा आज आप पार्टी अलग से लड़ रही है congress से हटकर, तो मोटे तौर पे जो मैंने आंकड़े दिखाए आपको या बताए, इसका बहुत ज़्यादा असर congress को नहीं पड़ना चाहिए। लेकिन जो जानकार मा-, मान रहे हैं, वो मान कर चल रहे हैं कि बेशक 90 सीटों में से आप पार्टी एक भी सीट ना जीत पाए, लेकिन कई सीटों पर वो congress के उम्मीदवारों का खेल बिगाड़ सकती है। जो सबसे चिंता का विषय है वो यही है, चूंकि पिछली बार के चुनावों में भी दर्जनों ऐसी सीटें थीं जहां भाजपा 10,000 से नीचे दर्जनों सीटों पर जीती थी और उसी एवरेज में, उसी औसत में आपके कैंडिडेट को 5 से 2000 से 5 से 10, 7, 8, 10 हजार के बीच में वोट मिले थे। और ये वो अंतर था जो यदि आप पार्टी नहीं खड़ी होती तो उनमें से ज्यादा बड़ा हिस्सा आपको मिलने वाले वोटों का congress को जाना था, जिसके चलते 2019 के विधानसभा चुनावों में कांग्रेस 31 पर आके अटक गई थी। यदि आप पार्टी के उम्मीदवारों से कांग्रेस को नुकसान नहीं हुआ होता तो संभवतया 10-12 सीट कांग्रेस और जीत सकती थी, और 10-12 सीट और सीट जीतने का मतलब था कि 10-12 सीट भाजपा और लूज कर सकती थी, हार सकती थी। यानी जो उसे 90 में से 40 सीटें मिली थी वो कहीं आकर 30 के आसपास अटक जाती जो कांग्रेस को मिली। और उन स्थिति में 2019 के विधानसभा चुनावों में कांग्रेस सत्ता में लौट सकती थी। लेकिन कई जानकार मानते हैं कि आप पार्टी के उम्मीदवारों के कारण कांग्रेस से कई उम्मीदवारों को हार का मुंह देखना पड़ा, चूंकि उनकी हार का और आप उम्मीदवारों को मिले मतों का अंतर बहुत कम था। तो दोस्तों, जो राहुल गांधी चाह रहे थे या वो 2029 के चुनावों के माहौल को देखते हुए चाहते थे कि इंडिया गठबंधन मिलकर haryana में चुनाव लड़े, तो एक तो उसका वो कारण था, चूंकि आज की तारीख में इंडिया गठबंधन के सबसे बड़े नेता के रूप में राहुल गांधी उभरे हैं और ये उनका फर्ज भी बनता है और उनकी नीयत पर कोई शक ना कर सके, इसीलिए उन्होंने इशारा किया था। वो कहते भी उन्होंने आदेश तो नहीं दिया था, लेकिन ये जरूर कहा था कि भी देख लें, यदि कोई स्थिति बनती है तो आपको साथ लेकर चुनाव लड़ें, उसके साथ चुनावी गठबंधन करें। लेकिन बहुत रस्साकसी के बाद भी वो चुनावी गठबंधन होने सका, क्योंकि आप जितने पार्टी सीटें मांग रही थी 90 में से, haryana कांग्रेस का संगठन उन्हें उतनी उतनी सीटें देने के हक में नहीं था। और शुरू से haryana प्रदेश संगठन के नेताओं का यही दावा था कि भाई हम अकेले लड़ने में जीतने में सक्षम हैं, हमें आपकी आपसे चुनावी गठबंधन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि आंकड़े भी दिए कि जिस तरीके से कई उम्मीदवारों को आपके चलते पराजित होना पड़ा था, कहीं कांग्रेस कथित रूप से जीती हुई बाजी आपसे चुनावी गठबंधन करने के कारण हार ना जाए। आज की तारीख में congress जीत की ओर बढ़ती हुई अग्रसर है, नजर आ रही है। सारे जो पोल हैं, प्रीपोल हैं, आकलन हैं, वो congress के हक में जाते बताए जा रहे हैं। लेकिन दोस्तों, जैसा कि मैंने कहा कि congress का सपना आपसे चुनावी गठबंधन न होने के कारण चकनाचूर भी हो सकता है, कुछ जानकारों का ऐसा मानना है। ऐसा होगा ही ये कोई जरूरी नहीं है, क्योंकि कई लोग ये भी मानते हैं कि haryana में congress की लहर है और प्रदेश की जनता हर कीमत पर भाजपा से मुक्ति चाहती है, इसलिए वो कोई भी ऐसा काम नहीं करेगी कि जिससे congress को घाटा हो या congress का सत्ता में आने से मौका, congress सत्ता में आने का मौका चूक जाए। इसलिए जिस पार्टी से congress को नुकसान हो सकता है, प्रदेश की जनता ऐसी पार्टियों को नकार देगी। ये ऐसा कुछ मानना है राजनेताओं का या राजनीतिक पंडितों का या वरिष्ठ पत्रकारों का। लेकिन दोस्तों, साथ में हमें यह भी ध्यान रखना चाहिए कि भाजपा आला कमान ने भी कोई कच्ची गोलियां नहीं खेली है। बेशक ये मैसेज जा रहा है कि haryana उनके हाथ से निकलता दिखाई दे रहा है, लेकिन दोस्तों, जैसा कि मैंने कहा कि भाजपा आखिरी दम तक लड़ने वाली पार्टी है और भाजपा हाईकमान आसानी से हारने वालों में से नहीं है। यदि हवा उसके पक्ष में नहीं है तो दोस्तों माना जा रहा है कि उसने ऐसी गोटियां बिठाई हैं और भाजपा नेतृत्व जो और विपक्षी दल हैं उनसे पर्दे के पीछे अपनी गोटियां फिट कर रहा है। और कहा तो यह भी जा रहा है कि इनेलो भी भाजपा का खेल खेल रही है और खुदा ना खास्ते भाजपा को ठीक ठाक सीटें haryana में मिल गईं और सत्ता से कुछ पीछे रह गई तो भाजपा नेतृत्व कांग्रेस को सत्ता में आने से रोक सकती है, उसका सपना तोड़ सकती है। चूंकि बताया जा रहा है कि इन पर्दे के पीछे इनेलो और आप और आज समाज पार्टी के गठबंधन के नेताओं से उनकी बातचीत जारी है और वो कांग्रेस को हराने के लिए और इन दोनों चुनावी गठबंधनों के उम्मीदवारों को जिताने के लिए पर्दे से पर्दे के पीछे भी काम कर रही है। और जो हलोपा जो पहले भाजपा के साथ थी और उसके साथ गठबंधन की बातें चल रही थीं, वो भी इनेलो के साथ चली गई है, यानी वो और ज़्यादा मजबूत हो गया गठबंधन। तो बावजूद बेशक इसको मतलब किसी को ये लगे कि ये भाजपा के लिए घाटे का सौदा हुआ कि हलोपा इन इनेलो के साथ चली गई है, लेकिन दोस्तों ऐसा है नहीं। पर्दे के पीछे कुछ खेल और ही चल रहा है और जो आपका चुनावी गठबंधन कांग्रेस के साथ नहीं हुआ है, इसके पीछे भी भाजपा के कुछ खिलाड़ियों का खेल बताया जा रहा है कि आप पार्टी ने जानबूझकर इतनी ज़्यादा सीटें मांग ली कांग्रेस से कि उनका चुनावी गठबंधन ना हो सके। आपको अजीब लगेगा, लेकिन दोस्तों ये भी नहीं भूलना कि आप पार्टी या अरविंद केजरीवाल को भाजपा की टीम कहा जाता रहा है, यानी उन पर यह आरोप लगता रहा है कि केजरीवाल और उनकी पार्टी भाजपा की बी टीम है और कांग्रेस को हराने के लिए, यानी जहां भाजपा नहीं जीत सकती, जैसे कि पंजाब में नहीं जीत सकती थी, उसका आधार इतना मजबूत नहीं है, तो उन्होंने आप पार्टी को मजबूत किया। इसी तरीके से दिल्ली के बारे में भी कहा जाता है कि पंद्रह साल लगातार कांग्रेस का शासन रहा था 2014 से पहले, लेकिन भाजपा ने बी टीम के रूप में कांग्रेस को मात देने के लिए कि आपको खड़ा किया और जहां उसका आधार नहीं था या लोग भाजपा के खिलाफ थे, वहां उन्होंने ये संगठन खड़ा करके दिल्ली और पंजाब से congress को आउट किया। यही नहीं, गुजरात तक और कई राज्यों में और जगह भी आप पार्टी ने congress को नुकसान पहुंचाने का काम किया। अब आप सोचेंगे कि भाई भाजपा ने तो आपके कई नेताओं पर, मंत्रियों पर, विधायकों पर, दर्जनों नेताओं पर केस किए हैं, कई नेता जेल में रहे हैं। मनीष सिसोदिया डेढ़ साल तक जेल में रह कर आए हैं और अब जमानत पर छूटे हैं, तो फिर इन आरोपों में कितनी सच्चाई है? तो दोस्तों, जब राजनीति में किसी की महत्वाकांक्षाएं बहुत ज़्यादा बढ़ जाएं, यानी अरविंद केजरीवाल प्रधानमंत्री पद के भी सपने देखने लगे और वो सबसे ज़्यादा देश के प्रधानमंत्री पर ही मतलब अस्त्र शस्त्र फेंकते रहे। जितना कड़वा अरविंद केजरीवाल नरेंद्र मोदी जी के बारे में बोले हैं, शायद उतना कोई नेता नहीं बोला होगा। यानी बी टीम होते हुए भी हालात ऐसे बदले या अरविंद केजरीवाल की या आप नेताओं की जो उम्मीदें थीं वो ज़्यादा बलवती हो गई और उन्होंने सोचा कि हम पर भाजपा की बी टीम का लेवल क्यों लगे और हम क्यों न अपने दम पर एक बड़ी पार्टी बने और केजरीवाल क्यों ना प्रधानमंत्री पद पर अपना दावा ठोकें। इसके चलते जो भाजपा को शायद आपसे उम्मीदें थीं वो नहीं रही और उनके बीच इतने मतलब विषैले रिश्ते हो गए कि लोगों को लगने लगा कि भाई आप तो भाजपा की बी टीम नहीं हो सकती, नहीं है। खैर, ये राजनीति का ऐसा खेल है, इसको आसान मतलब इसको समझना बहुत आसान नहीं ना आपके लिए ना मेरे लिए। और सबसे बड़ी बात यह है कि राजना राजनीति सत्ता प्राप्त करने की नीति होती है, यानी राज करने की नीति होती है। वो कैसे भी मिले सत्ता की कुर्सी, राजनीतिक दल और नेता उसके लिए कुछ भी करने को तैयार होते हैं। इसलिए कहा जाता है कि राजनीति में ना कोई स्थायी दोस्त होता है और ना ही कोई स्थायी दुश्मन होता है। जिस तरीके से भी सत्ता मिलती हो, नेता किसी भी दल के वही फैसला लेते हैं। और जबकि मैं कई कई बार अपने वीडियो में पहले कह चुका हूं कि जो आज से तीन चार दशक पहले पार्टियों के कुछ नियम कायदे होते थे, सिद्धांत होते थे, वो तो बिल्कुल खत्म हो चुके। सभी पार्टियों ने अपने अपने सिद्धांत खूंटी पर टांग दिए हैं और एकमात्र एकमात्र जो हर पार्टी का जो उद्देश्य रह गया है, येन केन प्रकेण, यानी सत्ता पर कैसे कब्जा किया जाए, चाहे उसके लिए कुछ भी करना पड़े, अपने दुश्मनों से हाथ मिलाना पड़े, अपनी विरोधी पार्टियों की मदद लेनी पड़े, अपने विरोधी पार्टियों के एमएलए एमपी तोड़ने पड़े, कोई सिद्धांत नहीं बचा है। बस एकमात्र सिद्धांत है सत्ता प्राप्ति। तो दोस्तों देखते हैं कि haryana में जो खेल चल रहा है, और जैसा कि हमने कहा कि aap congress को कितना नुकसान पहुंचाती है, चुनावी गठबंधन न होने का congress को कितना नुकसान होता है, या कहीं ये ऐसा भी तो नहीं है कि आपके उम्मीदवार यदि congress उम्मीदवारों की वोट काटेंगे तो वो भाजपा के उम्मीदवारों की भी वोट काटेंगे, लेकिन जो वो नुकसान पहुंचाएंगे, संभावना यही व्यक्त की जा रही है कि जो congress का वोट रहा है, आप पार्टी उसी को हड़पती रही है, चाहे दिल्ली हो, पंजाब हो, चाहे गुजरात हो, सब जगह यही खेल रहा है। तो उस नाते थोड़ा लगता है कई नेताओं को, congress पक्ष के भी और वरिष्ठ पत्रकारों के भी या congress पार्टी के शुभचिंतकों को भी, कि ज़्यादा नुकसान आपके उम्मीदवार congress को पहुंचा सकते हैं। लेकिन साथ भी ये कहने वालों की भी कमी नहीं है कि जो लहर congress के पक्ष में चल रही है उससे शायद आपको, aap congress का उतना नुकसान नहीं कर पाएगी कि वो सत्ता में वापसी से उसे रोक सके। तो दोस्तों ये था मेरा आज का मुद्दा कि aap और congress का चुनावी गठबंधन congress को कितना नुकसान पहुंचाएगा या नहीं पहुंचाएगा। कल फिर मिलते हैं किसी नए मुद्दे पर। देखते रहिए Desh Rojana. जय हिंद, जय भारत, जय संविधान। नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।